ओम शांति। 8 अक्टूबर 2024 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। हम प्रतिदिन प्रातः 6 बजे सायं 4 बजे मुरली मंथन करते हैं। आप सभी इस मुरली मंथन में साथी व सहयोगी बन सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस लाइव मुरली के लिए जुड़ने के लिए लिंक दिया हुआ है। सवेरे के लिए, शाम के लिए और रोजाना के लिए एक ही लिंक है। यदि आपको वो लिंक नहीं मिल रहा है, आप यदि नहीं जुड़ पा रहे हैं, तो आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन इस लाइन चलती हुई लाइन में देख रहे हैं, एक व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा है। उस व्हाट्सएप नंबर पर आप मुरली नंबर को नोट करके अपना लिंक के लिए रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, लिंक प्राप्त कर सकते हैं। आपका कोई प्रश्न है तो वो पूछ सकते हैं, और यदि आपके पास कोई सुझाव है जिससे हम सबका हित हो सकता है तो वो भी आप भेज सकते हैं। ओम शांति। आज की मुरली का सार। मीठा मीठा बाबा कहते, मीठे बच्चे, बुद्धि को रिफाइन बनाना है, बुद्धि को रिफाइन बनाना है तो एक बाप की याद में रहो। याद से ही आत्मा स्वच्छ बनती जाएगी। जितना हम याद में रहेंगे आत्मा उतना स्वच्छ बनती जाएगी। क्योंकि बाबा की श्रीमत पर हम चलेंगे तो हमारे जीवन से बुराइयां, अवगुण निकलते जाएंगे। जैसे जैसे हमारे जीवन से बुराइयां, अवगुण निकलते जाएंगे तो आत्मा स्वच्छ बनती जाएगी। तो आत्मा को स्वच्छ बनाने की विधि हमारे सामने बहुत ही सिंपल, बहुत ही सीधी आ जाती है कि हम आत्मा जितना जितना बाबा की श्रीमत पर चले उतना ही हमारा कल्याण है, उतना ही हमारा कल्याण है। और श्रीमत पर चलने के लिए हमें अपना धर्मराज बनना है। बाबा ने कहा है कि मैं धर्मराज नहीं हूं, मैं तुम सबको धर्मराज बना देता हूं। क्योंकि धर्मराज कोई भी कब बनता है? जब उसको सारे नियम कानून मालूम हो।
जब तक नियम और कानून मालूम नहीं है तब तक वो धर्मराज नहीं बन सकता। तो हम आत्मा भी अपना धर्मराज तभी बन सकेंगे जब हम नियम और कानून को अपने जीवन में धारण करेंगे, जानेंगे। तो परमात्मा ने हमें सारे रोजाना जो पढ़ाई पढ़ाते हैं उसके द्वारा हमको सारे नियम और कानून पता चलते जा रहे हैं और हम हर पल अपना कार्मिक अकाउंट बराबर कर रहे हैं। हम अपना कार्मिक अकाउंट हर पल बराबर कर रहे हैं। ये नहीं है कि इस समय कर रहे हैं तो उस समय नहीं कर रहे, हम हर पल, क्योंकि जो भी कर्म हो रहा है, जिस भी आत्मा के साथ हमारा कोई कार्मिक अकाउंट है वो बराबर हो रहा है ना। परंतु हम बराबर किस प्रकार से कर रहे हैं, रोकर या खुश होकर? क्योंकि लास्ट मोमेंट में तो हमने एक ही सेकंड में घर जाना है। अब एक सेकंड में हमारे पास कौन सा कार्मिक अकाउंट आएगा? एक ही आएगा ना कार्मिक अकाउंट। और उस कार्मिक अकाउंट को बराबर करते ही हम अपना निर्णय ले लेंगे कि हाँ, हम अपनी कंप्लीट पोजीशन पर पहुंच गए हैं और अब हमारा किसी के साथ कोई कार्मिक अकाउंट नहीं है, अब हमको घर जाना है और हम सीधा एक ही सेकंड के अंदर परम अवस्था में चले जाएंगे। परंतु हम इस समय भी तो किसी ने हमें डंडा मारा है तो हमने वो कार्मिक अकाउंट उसके साथ बराबर किया। यदि हमने रो कर के किया तो हमने भी उसे दुख दिया हुआ था, उसने आज दुख दिया, हमने अपना कर्म भोग करके बराबर किया। और यदि उसने डंडा मारा और हमने बाबा की याद से ये समझ लिया कि मेरा हिसाब किताब बराबर हुआ है, ओम शांति, तो मैंने बड़ा खुशी से उसको बराबर किया, परंतु मैंने अपना कार्मिक अकाउंट बराबर किया। ये बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। हम हर वक्त अपना हिसाब किताब बराबर कर रहे हैं। बिच्छू टिंडन लास्ट में एकदम आकर हमें दुख नहीं देंगे। इस समय जिनको जिनको हमने दुख या सुख दिया हुआ है वो दुख व सुख देकर हम सब अपना हिसाब बराबर कर रहे हैं। यह हमें बिल्कुल याद रखना चाहिए। मतलब यही है धर्मराज बनना। क्या हम कैसे कर रहे हैं, कर्म भोग करके या कर्म योग के साथ, परंतु कर रहे हैं। धर्मराज हर वक्त बने हुए हैं। हमारी मर्जी है हम उस सजा को अपना कर्म भोग के रूप में लें या कर्म योग के रूप में लें, परंतु हम अपना हिसाब बराबर कर रहे हैं। लास्ट में आगे चल करके कोई बचा हुआ हिसाब किताब एकदम बराबर नहीं होगा। जैसे गरुड़ पुराण के अंदर लिख दिया है कि आप ऊपर जाएंगे तो आपको यमदूत पकड़ कर ले जाएंगे और आपका कार्मिक अकाउंट बराबर होगा। ऊपर कोई कार्मिक अकाउंट बराबर नहीं होता। हम हर वक्त अपना कार्मिक अकाउंट बराबर कर रहे हैं, हर वक्त हम धर्मराज हैं।
ठीक है, कोई डाउट है तो पूछो।
नहीं भाई जी, अब सारा डाउट क्लियर हो गया।
प्रश्न, वर्तमान समय मनुष्य अपना टाइम व मनी वेस्ट कैसे कर रहे हैं? वर्तमान समय मनुष्य अपना टाइम व मनी वेस्ट कैसे कर रहे हैं? उत्तर, जब कोई शरीर छोड़ता है तो उनके पीछे कितना पैसा आदि खर्च करते हैं? कितना पैसा खर्च करते हैं? देखा है? जब शरीर छोड़कर चला गया तो उसकी कोई वैल्यू तो रही नहीं। उस आत्मा ने हमें समझ में आ गया है, इधर से शरीर छोड़ा, उधर जाकर के जन्म ले लिया। एक ही सेकंड में इधर से शरीर छोड़ा, उधर जाकर जन्म ले लिया। अब इस शरीर को क्या करना है? अब इस शरीर को चाहे अपने रीति से, रिवाज से, जैसा भी आपका नियम है, आप इसे जलाएंगे, खत्म। अब क्या करना है? अब इन पंडितों को रोटियां खिलाना है, इन पंडितों को पैसे देना है, इनके पिंड दान कराना है, इनका ये जमेला करना, वो जमेला करना, क्या है ये? कई तो 10-10 गांवों को, कई कई गांवों तक, 52 गांवन 51 गांवन तक खाना खाना खिलाएंगे। किस लिए भाई पैसे बर्बाद कर रहे हो? उनकी मूर्तियां बना के रखवा रहे हैं, उनके मंदिर बनाए जा रहे हैं। मतलब ये सारा काम जो कुछ भी आप उसके बाद जिसने शरीर छोड़ दिया, जिस आत्मा ने जाके दूसरी जगह जाकर जन्म ले लिया, अब आप उसके ऊपर जितना भी खर्चा कर रहे हैं वो वेस्टेज ऑफ मनी है, वेस्टेज ऑफ टाइम है। उसके ऊपर जो भी टाइम आप खर्च कर रहे हो वो वेस्ट है, और टाइम भी वेस्ट है और मनी भी वेस्ट। कुछ भी करना, कुछ भी करने की जरूरत नहीं। समझदार को अपने बच्चों के प्रति लिख करके जाना चाहिए, बता कर जाना चाहिए, मेरे मरने के बाद बस मेरे शरीर को उठाना, जहां मर्जी आए जला देना, खत्म। क्योंकि जलाना सामाजिक नियम है, बाकी उसके बाद का कोई कुछ करने की कोई जरूरत नहीं। ये सिर्फ बाकी ब्राह्मणों ने दुनिया को
दुनिया के लालच के कारण, दुनिया के लालच के कारण भी बोलते कि बाप मरा तो कोई खर्चा भी नहीं किया, कोई पिंडदान नहीं किया, कोई खाना नहीं खिलाया, ऐसा भी दुनिया के चरण से भी कुछ करते हैं।
तो उनको कहने दो, हमें उनसे क्या फर्क पड़ता है। दुनिया वाली तो बोलेगी, दुनिया वाले तब भी बोलेंगे कि जीते जी उसको कुछ भी नहीं खिलाया और अब देख उसके लिए 10 गांव खिला रहे हैं। बोलने वाले तो वही बोलेंगे, बोलने वाले तो कभी रुकेंगे। दुनिया तो बोलेगी इतना पैसा छोड़ के गया है, क्या हुआ इतना कर दिया, तो उन्होंने तो बोलना है, नाम मान शान के लिए कर रहे हैं ये।
मतलब दुनिया तो बोलेगी, वो हम अच्छी तरह से जानते हैं, उसकी दुनिया के बोलने को कभी भी हमें परवाह नहीं करनी है।
भाई जी आधा पैसा तो दुनिया दिखावे में ही बर्बाद कर।
बता रहा हूं ना, हम दुनिया के दिखावे में क्यों रहें, हमने दुनिया को देखना ही नहीं है। क्या जरूरत है हमें दुनिया को देखने की? दुनिया तो कहेगी आप शादी करो, आप कितना पैसा वेस्ट कर दो, नंबर 2 का पैसा होगा, नहीं है तो कंजूस है, कोई खर्चा नहीं किया इसने, या इसको अपने बच्चों से प्यार नहीं है, कुछ भी कहो, हर एक का कहने का, उसके लिए आप निश्चिंत रहे कि दुनिया वाले तो बोलेंगे, हमें जो है उनके बोलने की परवाह नहीं करनी है। वो कुछ भी बोले, कुछ भी कहें, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बात हमें बहुत अच्छी तरह अपने आप को समझा देनी। दुनिया का क्या है, दुनिया के घर से क्या जा रहा है? ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं।
रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। ये भी ऐसे कहते हैं, ये भी ऐसे कहते हैं। कैसे कहते हैं? कहते हैं ना, फिर बाप है या दादा है, दादा भी कहेंगे रूहानी बाप तुम बच्चों को ये नॉलेज दे रहे हैं। दादा भी कहेंगे रूहानी बाप तुम बच्चों को ये नॉलेज दे सुनाते हैं। और पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर का परमात्मा हमें क्या सिखाते हैं? भूत, वर्तमान और भविष्य का ज्ञान देते हैं। वास्तव में सतयुग से लेकर त्रेता अंत तक, वास्तव में सतयुग से लेकर त्रेता अंत तक क्या हुआ, ये है मुख्य बात। सतयुग से त्रेता अंत तक क्या हुआ, ये है मुख्य बात। बाकी द्वापर कलयुग में कौन आए, क्या हुआ, उनकी हिस्ट्री ज्योग्राफी तो बहुत है। सतयुग त्रेता की कोई हिस्ट्री ज्योग्राफी है नहीं, और तो सबको सबकी हिस्ट्री ज्योग्राफी है। बाकी देवी देवताओं को लाखों वर्ष वर्ष पहले ले गए हैं। ये है बेहद की बेसमझी। तुम भी बेहद की बेसमझी में थे। तुम भी क्या थे? बेहद की बेसमझी में थे। अभी थोड़ा थोड़ा समझ रहे हो, अभी थोड़ा थोड़ा समझ रहे हो। कोई तो अभी भी कुछ समझते नहीं है, कोई तो अभी कुछ समझते नहीं है। बहुत कुछ समझने का है। बाप ने आबू की महिमा पर समझाया है, इस पर ख्याल करना है। इस पर क्या करना है? ख्याल करना चाहिए। आबू ब्रह्मा बाबा जो ऐसे बाबा आबू की महिमा के बारे में समझाते हैं तो बाबा कहते इस बात को थोड़ा ख्याल करना चाहिए। तुम्हारी बुद्धि में आना चाहिए तुम यहां बैठे हो। कहां बैठे हैं हम?
बाबा के पास।
मधुबन में। यहां बाबा मुरली के अनुसार बाबा में कहे तुम यहां बैठे हो तो मधुबन में बैठे हो। तुम्हारा यादगार क्या है वहां?
देलवाड़ा मंदिर।
देलवाड़ा मंदिर। हमारा तुम्हारा यादगार देलवाड़ा मंदिर कब बना? कितने वर्ष बाद बना? कहते हैं 1250 वर्ष हुए हैं। मतलब जो देलवाड़ा मंदिर बना था अब से 1250 वर्ष पहले बना था। अच्छा, तो कितने साल बाद बना? 3750 वर्ष के बाद बना। जब स्वर्ग था उससे 3750 वर्ष के बाद बना। तो उन्होंने भी अभी का यादगार और वैकुंठ का यादगार बनाया। उन्होंने भी अभी का यादगार और वैकुंठ का यादगार बनाया। मंदिरों की भी कंपटीशन होती है। मंदिरों में भी क्या होती है? कंपटीशन। वहां पर देलवाड़ा मंदिर में देखा है कंपटीशन किसी ने?
देव स्वामी मंदिर।
देलवाड़ा मंदिर किसी ने देखा है आप में से?
हाँ जी, देखा भाई।
तो वहां कंपटीशन देखा कहीं पर?
जी हाँ जी भाई। उसका भाई जी वो देवरानी जेठानी का मंदिर बनाया
हाँ, जहां देवरानी जेठानी होंगे वहां कंपटीशन होगा या नहीं होगा?
होगा।
उस कंपटीशन को कोई रोक सकता है?
तब मंदिर का नाम भी ढूंढ के ही रखता है भाई जी, देवरानी जेठानी।
हाँ, तो वहां देखा देवरानी और जेठानी को देखा आपने, पहचाना उसमें कौन सी देवरानी और कौन सी जेठानी है?
नहीं भाई नहीं।
वहां ये पहचान भी दी है। वहां जो हाँ जी
हार पहना हुआ है, एक ने हार पहना हुआ है।
नहीं, वहां पर जो देवरानी जेठानी वाला मंदिर है उसमें जिसमें आदि देव की मूर्ति रखी है अंदर, उसके बाहर दो गोखले बने, एक इस तरफ और एक इस तरफ, और उन दोनों गोखलों के ऊपर देवरानी और जेठानी की मूर्ति रखी गई है और जेठानी के गर्दन को थोड़ा सा झुका दिया है।
बहुत सुंदर।
बस इतना ही अंतर है कि जेठानी की गर्दन सीधी रखी गई है और देवरानी की गर्दन को थोड़ा सा झुका दिया है। तो इस प्रकार से उसका नाम। बाकी ये देखिए कि जो देवरानी जेठानी का मंदिर बनाया उस पर इससे भी ज्यादा पैसा खर्च हुआ, परंतु दिलवाड़ा मंदिर के आगे जो एक्चुअल मंदिर है उसके आगे वो कुछ भी नहीं है। और उसके बाद जो तीसरा बनाया जिसमें 5 धातु का रखा गया, वो बहुत लेट बना, परंतु उस पर पैसा ज्यादा खर्च हुआ, परंतु वो भी उसके आगे कुछ नहीं है। तो जो पहले बना है वही सबसे ज्यादा वैल्यूएबल है। तो कंपटीशन होती है ना, एक दो से अच्छा बनाएंगे, उसने मंदिर ऐसा बनाया है, हम इस अपने मंदिर में थोड़ा और अच्छा करेंगे, और ऊंचा बनाएंगे, और अच्छी क्वालिटी का बनाएंगे। नेचुरल रोजाना नई नई चीजें, नई नई इन्वेंशंस आती जाती हैं, नए नए तरीके, नए नए साधन आते जाते हैं। तो नेचुरल है कि जो बाद में मंदिर बनेगा वो बहुत ही अच्छा बनेगा। क्योंकि जब हम द्वारकाधीश गए थे मंदिर देखने, देखा तो वहां जाकर के ऐसे लगा जैसे गांव में एक मंदिर हो, और हमारे यहाँ पर तो शहरों में उससे कई गुना अच्छे मंदिर हैं। और जिस मंदिर को हम यहाँ इतनी दूर देखने के लिए आए हैं वो तो एक गांव का मंदिर है। वहां फर्श भी प्लेन और सब कुछ प्लेन, और बिल्कुल कोई बनावट नहीं, कोई सुंदरता नहीं, कोई आकर्षण नहीं। सिर्फ वहां वही काले जो है ना बलदेव और सब रखे हुए हैं, कृष्ण और सुभद्रा जो भी बिठा के रखे, सब देवी देवता जितने बिठा के रखे सब काले काले पत्थर के, और छोटे छोटे हैं, कोई बहुत बड़ा भी नहीं है मंदिर, छोटा सा मंदिर है। अब इस द्वारकाधीश के मंदिर को इतनी दूर देखने के लिए दुनिया जाती है, द्वारका जा रहे हैं। अब उस टाइम का काफी टाइम जो मैं समझो कि आज से 500 साल पहले, 1000 साल पहले, 800 साल पहले जो मंदिर बनाया होगा, उस समय साधन कितने थे, उन्हीं साधनों के हिसाब से वो मंदिर बना।
एक दो से अच्छा,
भाई जी, वो जो मानभाव का मंदिर होता है ना भाई जी, उसके अंदर तो कृष्ण की मूर्ति को शिवलिंग टाइप ही दिखाते हैं, जैसे कि गोल पत्थर के जैसा। वो लोग कृष्ण की मूर्ति नहीं रखते तो शिवलिंग के जैसा उसको ही कृष्ण भगवान कहते हैं।
चलो। एक दो से अच्छा बनाएंगे। अभी तो पैसा ही कहाँ है जो बनावे, पैसा तो बहुत था तो सोमनाथ का मंदिर कितना बड़ा बनाया है, अभी तो बना ना सके। बल आगरे आदि में बनाते रहते हैं, परंतु वे सब हैं फालतू। मनुष्य तो अंधियारे में है ना, मनुष्य तो अंधियारे में है ना। जब तक बनावे तब तक विनाश भी आ जाएगा। ये बातें कोई भी नहीं जानते हैं। तोड़ते और बनाते रहते हैं, पैसे मुफ्त में आते रहते हैं, सब वेस्ट होता रहता है। Waste of time, waste of money, waste of energy. कोई मरता है तो कितना टाइम गंवाते हैं। हम कुछ भी नहीं करते। आत्मा तो चली गई, बाकी खाल क्या काम की। सर्प खाल छोड़ करके जाता है, सांप खाल छोड़कर जाता है, किस काम आती है? उनकी कोई वैल्यू है क्या? कुछ भी नहीं।
नहीं है भाई। नहीं।
भक्ति मार्ग में खाल की वैल्यू है, भक्ति मार्ग में खाल की वैल्यू है। जड़ चित्र की कितनी पूजा करते हैं, परंतु वो कब आए कैसे आए कुछ भी पता नहीं। जड़ मूर्तियां बना के रख दी हैं, अब उनके चित्र बना के पूजा कर रहे हैं। वो कब आए थे एक्चुअल में पता ही नहीं, कैसे आए कुछ भी पता नहीं, क्या किया कुछ भी पता नहीं। इनको कहा जाता है भूत पूजा। पांच तत्वों की पूजा करते हैं। पांच तत्वों की पूजा को भूत पूजा कहा जाता है क्या?
हाँ जी भाई। हाँ जी भाई जी।
क्यों कहते हैं पांच तत्वों को भूत क्यों कहते हैं?
क्योंकि ये शरीर जो है ना वो पांच तत्वों का बना हुआ है और जैसे ही हम इस देहभान में आते हैं तो विकारों में आ जाते हैं।
भूत का मतलब होता है भूतकाल से संबंध होता है, जो बीत गया।
ये अभी है अभी नहीं रहेगा,
नश्वर है, नश्वर।
नश्वर है, ये अभी है अभी नहीं रहेगा। इसका क्या मतलब है? शरीर तो अभी है अभी होगा।
परिवर्तनशील है।
हाँ, ये शरीर परिवर्तनशील है। इसके लिए हमने एग्जाम्पल लिया था कि एक नदी में दोबारा कोई नहीं नहा सकता। नहा सकता है कोई दोबारा नदी में?
बहते पानी में नहा सकते
नहीं
हाँ जी,
हैं, बहते पानी में नहा सकते
नहा सकते,
नहीं, बहते पानी में तो नहा सकते हैं, मतलब एक नदी में दोबारा नहा सकते हैं,
नहीं नहा सकते भाई।
क्योंकि वो पानी बह गया जिसमें आपने पहले डुबकी लगाई, जब आप ऊपर आए दोबारा डुबकी लगाने लगे तो वो पानी तो चला गया था, वो पानी तो चला गया था, वो नदी तो चली गई। अब तो आप दूसरी नदी में नहा रहे हो, क्योंकि बहती बहती पानी को नदी कहा जाता है। खड़े पानी में नहाना तो बार बार नहा सकते हैं क्योंकि पानी वहीं का वहीं खड़ा है, परंतु खड़ा पानी सड़ना लग जाता है, बहता पानी सड़ता नहीं है, क्योंकि वो तुरंत ऑक्सीजन को लेता रहता है साथ के साथ। खड़े पानी में ऑक्सीजन को आना कठिन रहता है, बहता पानी ऑक्सीजन को अपने अंदर समेटता रहता है, जिसके कारण वो हमेशा ताजा रहता है। तो हमें समझ में आ रहा है कि हर चीज परिवर्तनशील है। जो भी तत्व आपके पास है, आटा है, रोटी है, सब्जी है, कुछ भी है, वो अगले पल हर पल खराब हो रही है, हर पल उसमें परिवर्तन आ रहा है। तो इसलिए उनको भूत कहा जाता है। वो कभी भी एक रूप में रुकते नहीं है। चाहे हमारा ये सजीव शरीर है, इसके अंदर भी हर सेकंड परिवर्तन आ रहा है, पर तो हम उसे,
ये पांच तत्व भी परिवर्तित होते रहते हैं।
हाँ, तो इसलिए इनको भूत कहा जाता है। जिनमें भी परिवर्तन आ रहा है और वो नष्ट हो जाने वाले हैं, वो खत्म हो जाने वाले हैं, उनको भूत कहा जाता है। क्योंकि जो चीज एक से अधिक तत्वों से मिलकर बनी है और वही हम देख रहे हैं, एक से अधिक तत्वों से बनी हुई चीज खत्म होगी, क्योंकि वो बनी है, वो खत्म होगी। वो तत्व अपने आप में खत्म नहीं होते, परंतु उन तत्वों से मिलकर बनी हुई चीज खत्म होती है। तो संसार के जो कुछ भी हम देख रहे हैं वो एक से अधिक तत्वों से मिलकर बनी हुई चीजें हैं और वो सब क्या होनी है, खत्म होनी है।
यानी मिलावट होती रहती है प्रकृति में, यानी मिलावट होती रहती है, लेकिन आत्मा में मिलावट नहीं हो सकती।
पेड़ है, वो भी एक से अधिक तत्वों से मिलकर, हाँ जी, नहीं होती। तत्व में मिलावट नहीं होगी तो उसमें भी वो भी तत्व नष्ट नहीं होगा।
तो पांच तत्व भाई जी फिर सत्य में नहीं आएंगे ना?
तत्व, हाँ जी,
पांचों तत्व सत्य में नहीं आएंगे ना फिर।
पांचों तत्व सत्य में आएंगे, परंतु
ओरिजिनल स्वरूप में वो मतलब जब रहेंगे तो वो तत्व में मतलब आएंगे, लेकिन अगर वो उसमें मिलावट आ गया तो वो असत्य हो जाएंगे।
पांचों तत्व सत्य हैं, परंतु एक से अधिक तत्वों से कोई भी चीज बनी है वो असत्य है। क्योंकि जैसे ही दो तत्व मिलाए उनमें से एक तत्व अलग हुआ, वो चीज नहीं रहेगी ना। जैसे एग्जाम्पल दिया था कि पीतल तीन चीजों से मिलकर बनता है, टीन, लेड और कॉपर। इन तीनों को मिलाकर पीतल बनता है। वैसे पीतल कोई धातु अपने में एक्चुअल में अपना जो प्योर फॉर्म में कोई पीतल धातु नहीं होती। इन तीनों को मिलाया जाता है, इन तीनों को मिलाने से पीतल धातु बनती है। अब यदि हमने पीतल में से टिन निकाल लिया तो भी वो पीतल नहीं रहेगा, लीड निकाल लिया तो भी वो पीतल नहीं रहेगा, कॉपर निकाल लिया तो भी वो पीतल नहीं रहेगा। इसी प्रकार ये पांच तत्वों से बना हुआ हमारा शरीर है और ये पांच तत्वों में से एक भी तत्व हमने निकाल लिया तो ये शरीर भी नहीं रहेगा। इसका पानी निकाल दें शरीर का तो शरीर रहेगा? शरीर में से पानी सारा निकालकर अलग कर दें तो शरीर रहेगा?
नहीं भाई।
नहीं भाई।
नहीं रहेगा। इस शरीर को दबा करके इसमें जितना आकाश है वो सारा निकाल कर इसको सॉलिड बना दें तो शरीर रहेगा? तो भी नहीं रहेगा। किसी भी एक तत्व को निकाल दिया तो ये शरीर नहीं रहेगा। तो इसी प्रकार संसार की जितनी भी चीजें हैं वो एक से अधिक एलिमेंट से मिलकर के बनी है, इसलिए वो नष्ट हो जाती हैं। परंतु एलिमेंट नष्ट नहीं होंगे। कॉपर तब भी रहेगा चाहे वो पीतल में है या पीतल में नहीं है। टिन तब भी रहेगा चाहे वो पीतल में है या पीतल में नहीं है। लीड तब भी रहेगा चाहे वो पीतल में है या नहीं है। इसी प्रकार हमारे शरीर के पांचों तत्व शरीर में है तो भी रहेंगे, नहीं है तो भी रहेंगे, उनमें कोई अंतर नहीं आएगा, परंतु वे भी समय के अनुसार यात्रा कर रहे हैं, वो भी समय के अनुसार यात्रा कर रहे हैं। अभी वो तत्व मेरे शरीर की शोभा है, मेरे शरीर को दिखा रहे हैं, और मैं आत्मा ने शरीर को छोड़ दिया, पानी चला जाएगा कहीं और, कहीं और जाकर के वहां की शोभा बनेगा। वायु कहीं और चली जाएगी, पृथ्वी कहीं और चली जाएगी, जहां जाएंगे वहां की शोभा बनेंगे। तो इस प्रकार से ये नहीं कह सकते कि वो तत्व नष्ट हो गए, उन तत्वों को हम झूठा नहीं कह सकते, परंतु उन तत्वों से बनी हुई ये दुनिया जो दिखाई दे रही है, इसे कहते हैं झूठी काया, झूठी माया, झूठा ये संसार।
क्योंकि ये बना है, ये नष्ट हो जाएगा।
और तत्वों से शरीर बना हुआ है।
हाँ, तत्व अपने आप में सत्य है, परंतु तत्वों से बना हुआ ये शरीर असत्य है। अब जो मेन बात आज जो समझने वाली है वो इस बात से अलग है। वो ये है कि हर तत्व भी परिवर्तन हो रहा है।
परिवर्तन ड्रामा
परिवर्तन होना और हाँ, परिवर्तन होना और नष्ट होना दोनों में अंतर है। परिवर्तन होना और नष्ट होना, इन दोनों में अंतर है। जिस अंतर को समझने के लिए आप समझ सकते हैं कि जैसे पानी को मैंने इधर सुखा दिया, जला दिया, वो पानी यहां से स्टीम बन के चला गया, कहीं और जाकर वहां वातावरण ठंडा हुआ, वहां फिर से पानी बन गया, फिर से पानी बन गया, ठीक है नहीं? और वो पानी बनेगा, पानी रहेगा वो, चाहे वो लेटर हो सूनर बनेगा। और उसके साथ फिर मैंने चर्चा की थी कि हमने कोई फल खाया है, फल का भी एक पीस खाया है, उसके द्वारा भी हमारे शरीर में पानी आया है। उस फल के एक पीस में कुछ पानी की मात्रा थी जो आई, और वो फल मान लीजिए किसी विदेश से आया है, कहीं विदेश से आया है। अब वो पानी मेरे शरीर में गया, मेरे शरीर के द्वारा, पसीने के द्वारा, बाथरूम के द्वारा, टॉयलेट के द्वारा, कैसे भी वो बाहर गया, और फिर वो यात्रा करके 5000 साल बाद वो फिर उस देश तक पहुंचेगा और वहां से भी उस फल के माध्यम से मेरे पास आएगा। एक्यूरेट टाइम पर मैं उसे खाऊंगा और उस फल का कुछ पानी का हिस्सा मेरे अंदर आया, बाकी फल का पानी का हिस्सा पता नहीं किस किस के पास गया और कैसे वो सारे यात्रा करके वही पानी फिर से मेरे पास आएगा। ये चक्र को याद करने से समझ में आया कि हम आत्मा में भी परिवर्तन आता रहता है और परमात्मा में भी परिवर्तन आता रहता है।
परमात्मा में परिवर्तन नहीं आता ना भाई, कि वो तो परिवर्तन करेगा तो फिर हम आत्माओं जैसा हो जाएगा।
क्यों हो जाएगा?
वो तो
उसका परिवर्तन निश्चित है भाई,
वो ड्रामा के अकॉर्डिंग जो उसका एक साल मतलब 100 साल का जो पार्ट है उसमें परिवर्तन
वो रोज का पार्ट चेंज हो रहा है ना उसका, और वो 4900 साल तक परम धाम में रहता है तो उसका भी तो समय तो चल ही रहा है ना उसका भी, कि उसका परम धाम में रहने का समय है जी,
फिर वो संकल्प में आता है, फिर वो संकल्प में आता है और वो 100 साल का ये पार्ट करता है।
पाठ करता है उसका पाठ रोज का चेंज है ना। अभी मेरे साथ है, आप फिर आप हाँ जी,
तो एक्सप्लेन करेंगे वो। अच्छा, वो
जी समझ गई।
फिर पार्ट तो चेंज हो ही रहा है ना उसका भी। आज मुरली कुछ सुना रहे हैं, अगले दिन कुछ सुना रहे हैं, अगले दिन कुछ सुना रहे हैं, ये तो नहीं कि पिछले एक ही रिपीट करते रहेंगे।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल
तो परिवर्तन परमात्मा में भी आ रहा है, परंतु उसका परिवर्तन निश्चित है। 5000 साल में क्या क्या परिवर्तन करके फिर वापस उसी रूप में चलना है। मतलब इसी प्रकार से हर आत्मा सत्य, जो सत्य है उनमें भी परिवर्तन आता है, परंतु सत्य कभी नष्ट नहीं होता, परिवर्तन होता है। इसलिए ड्रामा कभी नष्ट नहीं होता, ड्रामा में परिवर्तन होता है। परंतु इस ड्रामा के अंदर जो कुछ भी हम देख रहे हैं, जो एक से अधिक एलिमेंट से बना है, वो बना है इसलिए वो नष्ट होता है, फिर से बनता है, फिर नष्ट होता है। क्योंकि एलिमेंट, इसलिए हमने मतलब पीतल को सच नहीं कहा, मैंने इसलिए एग्जांपल स्पेशल दिया है वहां पर, पीतल झूठ है, तांबा सच है। ये शरीर पांच तत्वों से बना है, ये झूठ है, परंतु पांच तत्व अपने आप में सत्य हैं। डाउट मेरे ख्याल कोई नहीं रहना चाहिए, राय
नहीं भाई,
कोई डाउट नहीं है भाई जी।
ठीक है कि नहीं? मतलब आपको एकदम डाउट क्लियर होगा तभी आप सबके डाउट को क्लियर कर सकेंगे।
क्लियर है।
भाई जी इसलिए कहते हैं ये दुनिया पीतल की है।
<laughs> दुनिया पीतल की गाना बना, कोई गीत है मेरे ख्याल से ये,
अनिल भाई जी आपका भी बुद्धि कहाँ कहाँ चल जाती।
ठीक है, अच्छा है ना?
पीतल की है,
हाँ
गाना है भाई जी।
हाँ है, होगा कोई ना कोई गाना, मेरे को भी लग रहा है कोई गीत है ये।
झूठी दुनिया है।
समझो ये लक्ष्मी नारायण स्वर्ग में राज्य करते थे। अच्छा, 150 वर्ष आयु पूरी हुई, शरीर छोड़ दिया, बस शरीर तो कोई काम का ना रहा, उनकी वहां क्या वैल्यू होगी? आत्मा चली गई, शरीर चंडाल के हाथ में दे दिया, वो रस्म रिवाज के अनुसार जला देंगे या दफना देंगे। ऐसे नहीं कि उनकी मिट्टी लेकर के उड़ाएंगे नाम करने के लिए, कुछ भी नहीं। यहां तो कितना करते हैं, ब्राह्मण खिलाते हैं, ये करते हैं, वहां ये कुछ होता नहीं। सतयुग में ये कुछ नहीं होगा ड्रामा, यहां तुम जो मर्जी करते रहो। खाल तो कोई काम की नहीं, खाल को जला देते हैं, बाकी चित्र रहते हैं, सो भी एक्यूरेट चित्र मिल ना सके। बहुत अच्छी तरह आज बाबा हमें समझा रहे हैं कि एक्यूरेट चित्र, जब लक्ष्मी नारायण का जो चित्र था वो आज एक्यूरेट तो मिल नहीं सकता। उस समय का किसी के पास कोई फोटो नहीं, कोई मूर्ति नहीं। ये जितनी भी मूर्तियां हैं मन गढ़ंत बनाई हुई मूर्तियां हैं, ये नाम भी सारे मन गढ़ंत रखे गए हैं।
ये आदि देव की पत्थर की मूर्ति एक्यूरेट थोड़ा ही है भाई। 2250 साल पहले, 2300 साल पहले आदि देव हुआ, ऋषभ देव जैनियों का देव जो गुरु है वो हुआ। अब उसका फोटो किसके पास है? किसी के पास भी नहीं है। मुझे अभी का याद है, अपने इस जन्म का याद है कि रामायण या जितने भी हमारे गोरखपुर प्रेस से बुक्स प्रिंट होती थी, ठीक है नहीं, उनके अंदर जितने भी चित्र होते थे लाइनों के बने होते थे, हमारे जैसे फोटो के नहीं बने होते थे, जैसे हमारी आकृतियां ऐसे नहीं बने होते थे। राम ऐसे लाइनों से बनाया हुआ होता था।
कैमरा ही नहीं था भाई,
भाई जी, ये कैमरा रील अभी आई है।
हाँ,
कैमरा ही नहीं था, फोटो कैसे आएगा?
फोटो कैसे आएगा तुम्हारा? आजकल तो है ना सबके सब फोटो आ गए हैं, सबके फोटो बना दिए हैं,
गहने और कपड़े भी नहीं थे, मील भी बाद में लगी थी।
ठीक है ना। मतलब जो भी गहने कपड़े रहे हों, ये तो मैं नहीं कह सकता कि नहीं रहे होंगे, उस टाइम पर सुंदरता के साधन बहुत अच्छे रहे हों, उसका मैं मेरे को कोई मतलब नहीं। मतलब बाबा ये कह रहे हैं कि उस समय सतयुग में बहुत सुंदर गहने होंगे, बहुत सुंदर साधन होंगे, बहुत सुंदर सुंदरता होगी, सब कुछ होगी, परंतु वो एक्चुअल फोटो तो नहीं है जो आपने
भाई सबसे बड़ी चीज की प्योरिटी होगी चीजों में।
वो भाई मैं उस बात को नहीं कह रहा हूं। बाबा जो कह रहे हैं ना कि एक्यूरेट फोटो तो नहीं है ना उसका। पहली बात तो ये, मतलब ये बात हमने सब दुनिया वालों को समझानी है कि भाई ये जो मूर्तियां आपने बना रखी हैं, एक्चुअल कृष्ण की मूर्ति किसके पास है? ये तुमने बना के रखी है, चाहे वो कृष्ण की हो, चाहे नारायण की हो, चाहे राम की हो, चाहे हनुमान की हो, चाहे गणेश की हो, किसी की भी हो। मैं तो गणेश को बेड़ा गर्क कर रखा है गणेश का तो। गणेश का तो लाइनें खींच करके पता नहीं कहां कहां से कैसे मोड़ तोड़ के कुछ भी बना देते।
जो बुक में लिखी है ना पुराण में, तो उसी आधार पर बनाई।
उसके आधार का भी बेड़ा गर्क कर दिया है। आज तो पता नहीं गणेश को कहां से कहां कैसे घुमा देते हैं, मोटा बना देते हैं, पतला बना देते हैं, क्या कर देते हैं, क्या नहीं कर देते हैं। उसका मतलब मैं तो लाइनों से देखो आप कितने कैसे कैसे गणेश खड़ा कर दिए हैं। बस एक सूंड बना दी तो भी गणेश हो गया
भाई जी कहने की कोई जरूरत नहीं है इनको, बस इनको आकृति चाहिए कि सूंड होना चाहिए, पेट होना चाहिए, बड़ा कान होना चाहिए, बस यही।
बस। हाँ, कैसे भी बना दो। मतलब मैं आज देख रहा हूं कि क्या हालत हनुमान की, क्या हालत कर दी है, मतलब किस प्रकार से उन्होंने जैसा मर्जी आया है बस कुछ आकृतियां दी और कार्टून में तो उसका बुरा हाल कर दिया है। तो कहने का मतलब मेरा ये
भाई जी ये छोड़िए, अगर रात चलते किसी पत्थर पे किसी ने गलती से गमछा रख दिया, कोई माला रख दिया अपना, उसको भी पकड़ के
बस बस हो गया।
भगवान बना देते हैं।
बैठ जाते सारी दुनिया, भगवान बना देते।
मतलब नहीं, आज बाबा, वो तो दुनिया की अब की बात है, परंतु बाबा ये कह रहे हैं कि जो तुमने मूर्तियां रखी हैं, एक्चुअल में ये मूर्तियां भी तो एक्यूरेट नहीं है, तब के पत्थर की हैं। पूजा जब शुरू की है तब के पत्थर की ये मूर्तियां बनाई हैं, उससे पहले की तो नहीं है ना। असल जो था वो तो जलकर खत्म हो गया। जो बात बाबा हमें समझाना चाह रहे हैं कि असल में जो भी, मतलब चाहे वो अब इस दुनिया में हुए, चाहे सुकरात को कहो तो चाहे ना अरस्तु को कहो, जितने भी ये संत हुए, चाहे हमारे देश में हुए चाहे दूसरे देशों में हुए, उनका कोई एक्चुअल फोटो तो किसी के पास नहीं है ना। इन बातों पर भी तो सोच तो चलता है। आबू की महिमा को अच्छी रीति सिद्ध करना है। तुम भी यहाँ बैठे हो, यहाँ ही बाप सारे विश्व को नरक से स्वर्ग बना रहे हैं, तो यही सबसे ऊंचते ऊंच तीर्थ ठहरा। ये आबू जो है सबसे ऊंचा तीर्थ है, जहां बाबा बैठकर सबका कल्याण कर रहे हैं। अभी इतनी भावना नहीं है, सिर्फ एक शिव में भावना है। कहां भी जाओ शिव का मंदिर जरूर होगा। अमरनाथ में भी शिव का ही है। कहते हैं शंकर ने पार्वती को कथा सुनाई, वहां तो कथा की बात ही नहीं, मनुष्यों को कुछ भी समझ नहीं है। अभी तुमको समझ आई है, आगे पता था क्या? आगे पता था क्या?
नहीं।
नहीं पता था। अभी बाबा आबू की कितनी महिमा करते हैं, सर्व तीर्थों में ये महान तीर्थ है। बाबा समझाते तो बहुत हैं, परंतु जबकि अनन्य बच्चे, अनन्य बच्चे कौन से होते हैं? विशेष बच्चे। एक होते हैं अन्य बच्चे, एक अनन्य जो अन्य नहीं है मतलब विशेष है, उनको अनन्य कहा जाता है। अनन्य बच्चे, चुने हुए बच्चे, बच्चों की बुद्धि में बैठे। परंतु जब अनन्य बच्चों की बुद्धि में बैठे, अभी तो देह अभिमान बहुत है बच्चों में, अभी तो देह अभिमान बहुत है, ज्ञान तो बहुत ढेर चाहिए, रिफाइननेस बहुत आनी है। अभी तो योग बड़ा मुश्किल कोई का लगता है, योग के साथ फिर नॉलेज भी चाहिए। ऐसे नहीं सिर्फ योग में रहना है, योग में नॉलेज जरूर चाहिए। दिल्ली में ज्ञान विज्ञान भवन नाम रखा है, परंतु इनका अर्थ क्या है ये समझते थोड़े ही।
ज्ञान विज्ञान तो सेकंड का है, शांति धाम सुख धाम, परंतु मनुष्यों में जरा भी बुद्धि नहीं, अर्थ थोड़े ही समझते हैं। चिन्मयानंद आदि कितने बड़े बड़े सन्यासी आदि हैं, गीता सुनाते हैं, कितने उन्हों ढेर फॉलोअर्स हैं, कितने उन्हों ढेर फॉलोअर्स हैं। सबसे बड़ा जगत का गुरु तो एक ही बाप है। बाप और टीचर से बड़ा गुरु होता है। बाप और टीचर से बड़ा कौन होता है? गुरु होता है। स्त्री कभी दूसरा पति नहीं करेगी तो गुरु भी दूसरा नहीं करना चाहिए। मतलब इस कहा जाता है जैसे स्त्री दूसरा पति नहीं करेगी, ऐसे किसी को दूसरा गुरु भी नहीं करना चाहिए। मतलब अपना एक ही गुरु रखना चाहिए। दूसरे गुरु के पास जाने से फिर जो है ना वो गुरु उनकी गति सदगति नहीं कर पाता। एक गुरु किया उनको ही सदगति करनी है।
तो बाबा ने तो 13 गुरु थे, तो वो किस कारण?
अब ये बात जो है दुनिया वालों की है ना कि दूसरा गुरु नहीं करना चाहिए। ब्रह्मा बाबा ने 13-13 गुरु कर दिए, 12-13 गुरु कर दिए, जितने भी गुरु कर लिए, परंतु बाबा कहता ये एक गुरु वाली बात मेरे लिए थी,
12 12 13 की।
बस शिव को ही गुरु रखना।
केवल मैं ही सतगुरु हूं, बाकी तो कोई सतगुरु है ही नहीं। बाबा जो कहना चाह रहे हैं अगली लाइन में वो यही कह रहे हैं उनकी ही सदगति करनी है, फिर और गुरु क्यों? सतगुरु तो एक ही बेहद का बाप है जो सबकी सदगति करने वाला है, और कोई गुरु अपनी सदगति नहीं कर सकता तो दूसरे की सदगति क्या करेगा? कोई भी और है ही नहीं सदगति करने वाला। तो इसलिए मेरे को ही गुरु बनाना है और किसी को गुरु नहीं बनाना। और दूसरा कोई भी गुरु अपनी सदगति नहीं कर सकता तो किसी दूसरे की सदगति कैसे करेगा? अब इन बातों को बहुत हैं जो बिल्कुल समझते नहीं। बाबा के बच्चे कहते ऐसे बहुत हैं जो इनको समझते नहीं है। बाप ने समझाया है ये राजधानी स्थापन हो रही है, राजधानी स्थापन हो रही है, तो नंबरवार तो होंगे ना, नंबरवार तो होंगे ना, सब एक एक साथ तो नहीं हो सकते। कोई तो रिंचक भी समझ नहीं सकते। कई तो इतने अच्छे बच्चे हैं, जरा सा भी रिंचक जरा सा भी नहीं समझ सकते। ड्रामा में पार्ट ऐसा है, टीचर तो समझ सकते हैं, जिस शरीर द्वारा समझाते हैं उनको भी तो मालूम पड़ता होगा। शिव बाबा जिसके शरीर से समझाते हैं उनको तो मालूम पड़ता होगा। ये तो गुड़ जाने, गुड़ की गोथरी जाने। गुड़ शिव बाबा है और गोथरी ये ब्रह्मा बाबा है। ब्रह्मा बाबा है, गोथरी ब्रह्मा बाबा है। गोथरी बोलते हैं झोले को, थैले को, ठीक है नहीं, जिसके अंदर गुड़ रखा होता है। पहले बोरी की होती थी ना उस,
बोरी आती थी, फिर सबसे पहले हो सकता है ऐसे
हाँ
गुड़ का झूला।
आती है बंद वाली गोथरी जिसको बंद हो जाती है, जिसमें पैसे थे ना पहले, पैसे रखते थे वो बंद हो जाती थी, उसको भी गोथरी बोलते थे।
अलग अलग थे, हाँ हाँ बिल्कुल। वे सबकी अवस्था का को जानते हैं, हर एक की पढ़ाई से समझ सकते हैं कौन कैसे पढ़ते हैं, कितनी सर्विस करते हैं, कितना बाबा की सर्विस में जीवन सफल करते हैं। ऐसे नहीं इस ब्रह्मा ने घर बार छोड़ा है, इसने कोई घर बार नहीं छोड़ा, इसलिए लक्ष्मी नारायण बनते हैं, मेहनत करते हैं ना। ये नॉलेज बहुत ऊंची है। ये नॉलेज क्या है? बहुत ऊंची है। कोई अगर बाप की अवज्ञा करता है तो एकदम पत्थर बन पड़ते, एकदम क्या बन पड़ते हैं? पत्थर। अब पत्थर बनने का मतलब ये नहीं है कि वो पत्थर बन जाएंगे। पत्थर बनना माना पत्थर बुद्धि बन जाते। उनको फिर कुछ भी समझाओ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि बाबा का कहना नहीं माना, अवज्ञा कर दी, अब उसे कौन समझाए? क्योंकि बाबा की बात ही उसको समझ में नहीं आई है तो उसे और किसी की बात क्या समझ में आएगी। बाबा ने समझाया था ये इंद्र सभा है, शिव बाबा ज्ञान वर्षा करते हैं, उनकी अवज्ञा की तो शास्त्रों में लिखा हुआ है पत्थर बन जाते हैं। वास्तव में पत्थर बुद्धि हो गए। इसलिए बाबा सबको लिखते रहते हैं, सब साथ में संभाल से कोई को ले आओ, ऐसे नहीं विकारी अपवित्र यहां आकर बैठे। मतलब यहाँ किसी विकारी को, पतित को, अपवित्र को मधुबन में नहीं ले आना है बाबा से मिलने के लिए, नहीं तो फिर ले आने वाली ब्राह्मणी पर दोष पड़ जाता है। ऐसे कोई को ले नहीं आना, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत ऊंच ते ऊंच बाप है, तुमको विश्व की बादशाही देते हैं। तुमको क्या देते हैं? विश्व की बादशाही देते हैं। तो उनका कितना रिगार्ड रखना चाहिए, उनका कितना रिगार्ड रखना चाहिए। बहुतों को मित्र संबंधी आदि याद पड़ते हैं, बहुतों को मित्र संबंधी आदि याद पड़ते हैं, बाप की याद है नहीं। अंदर ही गुटखा खाते रहते, अंदर ही क्या करते रहते हैं? गुटखा खाते रहते हैं। बाप समझाते हैं ये है आसुरी दुनिया, ये है आसुरी दुनिया। अभी देवी दुनिया बनती है। हमारा एम ऑब्जेक्ट ये है, हमारा एम, हाँ जी,
भाई जी, अंदर ही गुटखा खाना मतलब?
अंदर अंदर घुटते रहते हैं। सास कहती रहती है पति को कह नहीं सकती हूँ और किसी को क्या कहूँ, मेरी किस्मत खराब है, मैं क्या करूँ, छोड़ भी नहीं सकती हूँ, रहना तो यहीं पड़ेगा, जैसे करें क्या करें। तो अंदर अंदर घुटते रहते हैं, इसको घुटना बोलते हैं। बाहर कुछ कर नहीं सकती, सास सुनेगी नहीं, ननद सुनेगा नहीं, पति ने सुनना नहीं है, क्या करूं।
भाई जी इसको सूक्ष्म सजा कह सकती हैं?
सूक्ष्म सजा का सजा तो सजा ही है ना, ये मतलब वो गुप्त सजा है। सूक्ष्म सजा कह दो, गुप्त सजा कह दो, मतलब अपने आप में लेते रहना, मतलब उसमें तो अपने अंदर ले रहे हैं ना। हमारी एम ऑब्जेक्ट ये है, क्या बनना है हमको? लक्ष्मी नारायण बनना है। ये लक्ष्मी नारायण बनना है। जो भी चित्र है सबकी बायोग्राफी को तुम जानते हो। ये जितने हमने चित्र बनाए हैं बाबा कहते तुम ये चित्र रियल नहीं है। ये लाइन बहुत अच्छी तरह समझनी है, क्योंकि चित्र तो हमने दुनिया वाले उठाए हैं। जब दुनिया वाली मूर्ति लक्ष्मी नारायण की मूर्ति झूठी है तो ये कौन सी सच्ची है? परंतु इसकी बायोग्राफी तुम जानते हो कि ये इतना ऊंच पवित्र देवता बना कैसे था, उसकी बायोग्राफी जानते हो। परंतु ये फोटो रियल नहीं है, चाहे वो लक्ष्मी का है, चाहे नारायण का है, चाहे कृष्ण का है, चाहे राम का है, किसी का भी है, चाहे ब्रह्मा का है तो चाहे शंकर का है, ये सारे फोटो क्या है? नकली है। और वहां पर मतलब जो माउंट आबू में हिस्ट्री हॉल में जो त्रिमूर्ति का चित्र लगा हुआ है, उसको यदि आप ध्यान से देखेंगे तो उसमें ब्रह्मा का ही शक्ल शंकर बनाया है, ब्रह्मा ही शक्ल पर विष्णु बनाया है, क्योंकि वो हाथ से बनाए हुए हैं, वो विश्व किशोर भाव के द्वारा बनाए हुए हैं। तो उन्होंने ब्रह्मा के ही मतलब चेहरे पर किसको लगाया? शंकर बनाया और विष्णु बनाया। पर विष्णु बनाने के लिए मतलब वही तरीका लिया, वही कपड़े पहनाए, परंतु चेहरा ब्रह्मा बाबा का ही रखा।
अब इस बात को कोई वहां जाएगा, ध्यान से देखेगा तो समझेगा, क्योंकि इसके पीछे राज हमें समझ में आया कि एक ही ब्रह्मा बाबा तीनों रोल प्ले करता है। परंतु अब आगे वाले आर्टिस्ट जो हैं आजकल मेरे जैसे चित्र बनाने वाले, उन्होंने उठाया कृष्ण का चित्र और लगा दिया। और अभी तो पहले वाले यदि आप चित्रों को देखेंगे, उन चित्रों में फिर भी सभ्यता पूर्वक कृष्ण को खड़ा किया गया, राधा कृष्ण को। परंतु यहाँ तो राधा कृष्ण को असभ्य दिखा के असभ्य रूप में खड़ा कर दिया है चित्रों में, ध्यान से देखो तो, क्योंकि दुनिया में असभ्य राधा कृष्ण के चित्र बनाए हैं, उन्होंने असभ्य चित्र राधा कृष्ण का उठाया और वहां पर कट पेस्ट कर दिया। क्या होगा? अब बनाने कौन बैठे, ढूंढे कौन? जो उनको अच्छा लगा वही उन्होंने उठा के खड़ा कर दिया। आप यदि लक्ष्मी नारायण का चित्र देखेंगे, हमारा जो पुराने चित्र हैं बड़ी सभ्यता से खड़े किए हैं, परंतु तो आजकल के जो नए प्रदर्शनीय चित्र बन के आ रहे हैं उसके अंदर बड़ी असभ्यता से राधा कृष्ण को खड़ा किया हुआ है। मतलब यहाँ देखो राधा और कृष्ण एकदम सीधे खड़े हैं, और जो दूसरे जो आगे हैं राधा ने अपना चाहे सिर जो है ना कृष्ण के कंधे पे रखा हुआ है। भाई क्यों रखा हुआ है भाई, ठीक है नहीं? तो इस प्रकार से मतलब थोड़ा सा बहुत अच्छी तरह से इन बातों को समझना है। अब बनाने वाले उनकी मर्जी है, जैसा मर्जी करे, जैसा मर्जी दिखाए, ठीक है नहीं? तो ये पुराने चित्रों में बाबा ने जो चित्र बनवाए उन चित्रों में और आज के बनाए हुए चित्रों में बहुत अंतर देखने को मिलता है। पर यदि ध्यान से कोई समझे तो समझ सकता है कि चित्रों का भी बेड़ा गर्क होता जा रहा है। कहीं चित्रों में सुधार आ रहा है तो कहीं चित्रों में गिरावट भी आ रही है।
जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि बने।
हाँ, जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। तो जो भी चित्र है सबकी बायोग्राफी को तुम जानते हो। लक्ष्मी नारायण बनना है, जो भी चित्र है सबकी बायोग्राफी को तुम जानते हो, क्योंकि जो हमारे बड़े सीनियर बैठे हैं उनको देखना तो चाहिए कि अभी ये चित्र ठीक करो। मतलब ब्रह्मा बाबा मतलब चित्र को देख करके कहते थे कि चित्र में करेक्शन करो। कोई सीनियर होना चाहिए जो उन चित्रों को देख करके कहे कि भाई नहीं, ये चित्र अच्छा नहीं लगा, इसके अंदर ये करेक्शन करो। परंतु कोई कहने वाला ही नहीं है, सब अपने मालिक हैं, जो मर्जी आती है प्रिंट करा के बाहर बेचना शुरू कर देते हैं, सुनता कोई भी नहीं है। लक्ष्मी नारायण बनना है, जो भी चित्र है सबकी बायोग्राफी को तुम जानते हो।
मनुष्यों को समझाने के लिए कितनी मेहनत की जाती है। तुम भी समझते होंगे ये कुछ अच्छा बुद्धिवान है, ये तो कुछ नहीं समझते हैं। तुम बच्चों में जिसने जितना ज्ञान उठाया, जिसने जितना ज्ञान उठाया है उस अनुसार ही सर्विस कर रहे हैं। मुख्य बात है ही गीता के भगवान की। सूर्यवंशी देवी देवताओं का ये एक ही शास्त्र है, अलग अलग नहीं है। ब्राह्मणों का भी अलग नहीं है। ये बड़ी समझने की बातें हैं। इस ज्ञान मार्ग में भी चलते चलते अगर विकार में गिर पड़े तो ज्ञान बह जाएगा, तो ज्ञान बह जाएगा। अच्छे अच्छे जाकर विकार में गिरते हैं, अच्छे अच्छे बच्चे जाकर विकारी बने तो पत्थर बुद्धि हो गए। तो बहुत ज्ञान में अच्छा चलते हो, दुनिया को समझाते हो और फिर विकारी बन जाए। इसमें बड़ी समझ चाहिए। बाप जो समझाते हैं, उनको उगारना चाहिए, क्योंकि मुरली में बाबा ने समझा दिया, अब मुरली हमने सुन ली तो फिर से बाद में क्या करना चाहिए? उगारना चाहिए। हाँ, उगारना कैसे होता है कि गाय आप सानी करते हो ना गाय के आगे, तो फटाफट फटाफट निकल जाती है।
फिर बाद में जुगाली कर,
हाँ, जुगाली करती है। बाद में मैंने देखा है उनको अच्छी तरह से, आप में से भी किसी किसी ने देखा होगा कि वो पीछे से जैसे पेट में से कोई चीज बाहर निकालती है, फिर मुंह में उसको बैठकर अच्छी तरह चबाती है, फिर वो अंदर का,
के साथ लार भी बहुत गिराती है भाई जी,
हाँ जी,
के साथ लार भी गिरता रहता है उसका।
नहीं वो अलग बात है, वो लार गिर रहा है तो बीमार है।
च्युइंगम की तरह चबाती रहती भाई जी उसको धीरे धीरे।
मतलब मनन करना चाहिए मुरली को सुनने के बाद।
हाँ, मनन करना चाहिए। मतलब समझने वाली बात यह है कि एक पॉइंट निकालो मुरली का, उसको कुछ देर मंथन करो, फिर दूसरा पॉइंट निकालो मुरली का, फिर उसको कुछ देर मंथन करो, फिर तीसरा पॉइंट निकालो। मतलब मेरा समझाने का मतलब, उगारने का मतलब क्या होता है, गाय खाते वक्त तो जब खाती है तो एकदम सारा का सारा निगल जाती है, फिर उसका एक एक टुकड़ा थोड़ा थोड़ा लेकर आती है, उसको अच्छी तरह चबाती है, फिर अंदर ले जाती है, फिर और लेके आती है, फिर चबाती है। मतलब पहले उसने किसी अलग जगह पर उसको रख देती है, समझो कि बाहर वाला जो था इकट्ठा का इकट्ठा वो अंदर कहीं रख दिया, और फिर उसको वापस लाने की उसकी योग्यता है। तो ऐसे ही हम क्लास में आए, एक घंटे में ढेर सारी मुरली सुनी और उसके बाद घर जाए और फिर बैठ करके उसको एक एक थोड़ा थोड़ा निकाले बात को और उसका मंथन करें।
उनको उगारना चाहिए। यहाँ तो तुमको बहुत सहज है, कोई लौकिक कार्य व्यवहार हंगामा आदि नहीं है। बाहर में रहने से तो धंधे आदि की कितनी चिंता होती है। अब मधुबन में चले गए तो वहां तो कोई काम धंधा ही नहीं है, वहां तो टाइम ही टाइम है सारा। तो बाबा कहते हैं ऐसे ही बाहर में रहने से धंधे आदि में कितनी चिंता चली जाती है, रहती है। माया खूब तूफान में लाती है। यहाँ तो एकांत लगी पड़ी है। बाप तो फिर भी बच्चों को पुरुषार्थ कराते रहते हैं। ये बाबा भी पुरुषार्थी है, पुरुषार्थ कराने वाला तो बाप है। इसमें विचार सागर मंथन करना पड़ता है। यहाँ तो बाप बच्चों को साथ बैठे हैं, बाप बच्चों के साथ बैठे हैं, जो पूरी अंगुली देते हैं उनको ही सर्विसेबल कहा जाता है। इसका क्या मतलब है? पूरी उंगली देना, बाबा की श्रीमत पर पूरा पूरा चलना, पूरा पूरा बाबा की श्रीमत पर चलना। ये नहीं कि थोड़ा माना थोड़ा नहीं माना, कभी उंगली बाबा के हाथ में पकड़ा दी, कभी उंगली छोड़ दी, कभी बाबा को उंगली पकड़ा ली, कभी छोड़ दी, नहीं। बाकी गुटखा खाने वाले तो नुकसान करते, जो अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं वो तो अपना क्या करते हैं, नुकसान करते हैं। उनको समझ में नहीं आता क्या करूं, किधर जाऊं, कैसे करूं, बाबा तो कहता है ऐसे करो, मेरे से तो हो नहीं सकता, मैं तो नहीं कर सकता। अब वो घुटते रहते हैं, आते भी रहते हैं, सुनते भी रहते हैं, परंतु सुधरते नहीं और ही डिसर्विस करते हैं। फिर विघ्न डालते हैं, क्योंकि सुधरे नहीं है तो वो कहते हैं भी विघ्न पड़ता है उससे। तो फिर क्या कहते हैं, हमने देखा है ब्रह्मा कुमार कुमारियां क्या होते हैं, सुधरे ही नहीं, हमारी तरह ही है, वो भी क्या फर्क है उसमें। वो सुधार ही नहीं आया तो उनको कहने का मौका मिलता है ना। विघ्न डालते हैं, मतलब सेवा आने वाले रुक जाते हैं कि क्योंकि हर एक देख रहा है कि वहां कोई सुधार आ रहा है तो जाए, फायदा हो रहा है किसी को तो जाए। ये तो जानते हो महाराजा महारानी बनेंगे तो उन्हों के दास दासियां भी चाहिए, वे भी यहाँ के हो जाए हो ही आएंगे। सारा मदार पढ़ाई पर है। इस शरीर को भी खुशी से छोड़ना है, दुख की बात नहीं। पुरुषार्थ के लिए टाइम तो मिला हुआ है, पुरुषार्थ के लिए टाइम तो मिला हुआ है। ज्ञान सेकंड का है, बुद्धि में है, शिव बाबा से वर्षा मिलता है। थोड़ा भी ज्ञान सुना, शिव बाबा को याद किया तो भी आ सकते हैं, तो भी आ सकते हैं। प्रजा तो बहुत बनने की है। हमारी राजधानी सूर्यवंशी चंद्रवंशी यहाँ स्थापन हो रही है। बाप का बनकर अगर ग्लानि करते हैं तो बहुत बोझा चढ़ता है।
तो बहुत बोझा चढ़ता है, एकदम जैसे रसातल में चले जाते हैं। बाबा ने समझाया है, जो अपनी पूजा बैठ कराते हैं वे पूज्य कैसे कहला सकते
भाई जी,
हैं।
भाई जी,
बोलो।
अपनी बैठ पूजा कराते हैं, इसका कहने का क्या चाहते हो आप?
ऐसा है कि बहुत सारे गुरु संत महात्मा थे नहीं, और जिनमें चाहे हमारी दीदियां भी कोई बैठ करके अपनी पूजा करवाए, यहाँ पूजा हो जाएगी, आगे जाके नहीं मिलेगी।
अपना गुणगान, अपना गुणगान करवाना।
हाँ, तो मेरे बारे में अच्छा अच्छा बताओ, मेरा गुण गाओ जरा। अब मेरी प्रशंसा तो कर देंगे, और उसके बाद यही मेरी प्रशंसा हो गई, जो मैं चाहता था वो मुझे मिल गया, मेरे खाते में क्या जमा हुआ? फिर मैंने जो किया, मैंने बहुत अच्छा भाषण किया, बहुत अच्छी बातें बताई और उन्होंने मेरे गुण गा दिए, हो गया काम, बस काम खत्म। मैंने जो मेहनत की उसकी कमाई का फल मुझे मिल गया। हाँ जी, आगे तो कुछ मिलने वाला नहीं है ना। इसलिए कहा जाता है नेकी कर दरिया में डाल।
दरिया में डाल।
हाँ, तुम्हारा अपनी पूजा नहीं करवाए। अभी जितने भी गुरु महात्मा हैं, मतलब उनकी सब क्या है भाई, उन्होंने थोड़ा सा कोई चमत्कार दिखाया या नहीं दिखाया, अच्छी अच्छी बातें बताई, लोगों ने उनको फॉलो करना शुरू कर दिया। अब बैठे हैं, ठीक है, हर एक के काम अपने कर्मों के अनुसार हो रहे हैं। वो समझते हैं गुरु जी ने हमारे ऊपर कृपा की है, उनके कारण हमारे ये काम हो रहे हैं, हम इनके ऋणी हैं, हम इनके पास गए थे, इनके पास जाने के बाद हमारा काम हुआ, हम तो ये समझते हैं यही हमारे लिए भगवान है। खत्म बात। अब वो उन्हीं का गुण गाते रहते हैं। अब गुण यही गाली, आगे क्या मिलना है, कुछ भी नहीं मिलना। सदगति दाता, सर्व का सदगति दाता, कल्याण करने वाला तो एक ही बाप है। मनुष्य तो शांति का भी अर्थ नहीं समझते कि शांति क्या होती है। हठ योग से प्राणायाम आदि चढ़ाना, उसको ही शांति समझते हैं। हठ योग से क्या करते हैं, प्राणायाम चढ़ा लेते हैं। मतलब उनका अभ्यास होता है कि वो पहले 1 मिनट सांस को रोकेंगे, फिर 2 मिनट, फिर 3 मिनट, फिर 4 मिनट, ऐसे सांस को रोकने की कैपेसिटी को बढ़ाते जाते हैं। तो धीरे धीरे वो आधा घंटा, 1 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा अपने सांस को भी क्या करते हैं, रोक लेते हैं। इसको कहा जाता है प्राणायाम।
प्राणों को आना जाना रोक लेते हैं, प्राणों को अपने सांस को रोक लेते हैं। उसका फायदा तब होता था कि जब है ना गोताखोर के लिए वो अभ्यास करते थे, ताकि पहले पानी में कोई डूब जाए, कोई फंस जाए, तो उसको निकालने के लिए वो 10 मिनट, 15 मिनट, आधा घंटा पानी में रह सके, सांस को रोक कर रह सके। तो वो उनको लाश को निकालने में या किसी डूबने वाले को निकालने में हेल्प करते थे, तो वो सीखते थे। ये एक हठ योग है। तो बाबा ने इसलिए शब्द प्रयोग किया है कि हठ योग करके वो अपने सांसों को रोक लेते हैं, प्राणायाम चढ़ा लेते हैं, परंतु समझते हैं कि शांति, वो समझते हैं इसमें हम इतने देर तक शांत रहे। हमारे तो शांत कहाँ रहे तुम? सांस को रोकने पर आपके संकल्प तो चल रहे थे, संकल्प थोड़ा रुक गए थे। शांति तो तब होती है जब संकल्प ही ना हो। आपका संकल्प रुका हुआ है कि सांस नहीं रोकना, सांस को रोक के रखना है, सांस नहीं छोड़ना है, सांस नहीं छोड़ना है, कुछ नहीं होगा। अपने आप को सजेशन देते रहना पड़ता है, मेहनत लगती है। कोई की ब्रेन खराब हो जाती है, प्राप्ति कुछ भी नहीं। कोई की ब्रेन खराब हो जाती है, शांति समझते हैं, ब्रेन क्यों खराब हो जाती है? क्योंकि
ब्रेन कैसे खराब हो जाती है?
नहीं मिलती भाई
हाँ, बहुत अच्छा, ब्रेन खराब कैसे हो जाती है?
ऑक्सीजन नहीं, ऑक्सीजन।
क्या कि 3 मिनट तक यदि ब्रेन को ऑक्सीजन ना मिले या ऑक्सीजन पूरी ना मिले तो ब्रेन वर्क करना बंद कर देता है।
हाँ जी, तो ऑक्सीजन कैसे नहीं मिलेगी? सांस क्रिया धीरे हो जाती है इसी वजह से।
धीमी नहीं, बंद कर देते हैं,
सांस रोक लेते हैं ना वो।
रोक लेते हैं।
सांस रोक लेते हैं। हमारे ब्लड में जो ऑक्सीजन होता है वो ब्रेन को मिलता रहता है, मिलता रहता है, ठीक है कि नहीं? अब हमारे बॉडी के अंदर, हमारे ब्लड के अंदर काफी ऑक्सीजन की मात्रा रहती है, वो ऑक्सीजन देता रहेगा, 2 minute, 4 minute, 5 minute, 10 minute, 15 minute भी निकालेगा। तो हमारे उसके अंदर क्या होगा कि हमारी बॉडी के सभी जगह से जहां से भी ऑक्सीजन मिलेगी वो ब्रेन को पहुंचती रहेगी। अब आप सोचिए कि आपने सांस तो रोक लिया और उसके बाद जब सांस छोड़ेंगे, गहरा सांस लेंगे, लंबे लंबे सांस लेंगे, तब जाकर के आपको ऑक्सीजन मिलेगी। यदि किसी ने, मतलब इसलिए प्राणायाम के लिए कहते हैं कि किसी एक्सपर्ट टीचर के अंडर करना है, ऐसे अपने आप प्राण को रोक, सांस रोकने की क्रिया को, प्राणायाम की क्रिया को अभ्यास नहीं करना, वरना क्योंकि अब यदि कोई हट करके बैठ जाए अब उसका पहले तो धीरे धीरे अभ्यास करे तो ठीक है, परंतु धीरे धीरे ठीक तरीके से अभ्यास नहीं करे और वो सांस को रोक कर बैठ जाए तो सांस तो जाएगा नहीं ना। आपने रोक लिया तो आप अपने आप ही मर जाएंगे। गला घुटना होता क्या है? गला घुटना क्या, सांस ही तो बंद हो गया, सांस की नली ही तो बंद होती है। जो गला लटक जाते हैं फांसी पर, उसमें ये सांस की नली को बंद कर देता है। अब ये सांस की नली बंद रहेगी तो तड़पेगा, तड़पने के बाद वो फिर सांस मिलेगा नहीं, तो ब्रेन डेड, सब कुछ डेड हो जाएगा। तो इस प्रकार से तड़पता क्यों है? खैर, हमें मेन बात समझनी है कि ब्रेन खराब हो जाती है, प्राप्ति कुछ भी नहीं, वो है अल्पकाल की शांति। जैसे सुख को अल्पकाल काग विष्ठा समान कहते हैं, वैसे वो शांति भी काग विष्ठा के समान है। वो है अल्पकाल के लिए। बाप तो 21 जन्म के लिए तुमको सुख और शांति दोनों देते हैं। कोई तो शांति धाम में पिछाड़ी तक रहते होंगे, जिनका पार्ट है वे इतना सुख थोड़े ही देख सकेंगे। वहां भी नंबरवार मर्तबे तो होंगे ना, बल दास दासियां होंगे, परंतु अंदर थोड़े ही घुस सकेंगे। श्री कृष्ण को भी देख ना सके। सबके अलग अलग महल होंगे ना, कोई टाइम होगा देखने का। जैसे देखो पोप आता है तो उनको दर्शन करने के लिए कितने लोग जाते हैं, ऐसे बहुत निकलेंगे जिनका बहुत प्रभाव होगा, लाखों मनुष्य जाएंगे दर्शन करने के लिए। यहाँ शिव बाबा का दर्शन कैसे होगा? ये तो समझने की बात है।
श्री कृष्ण तो इस टाइम है ना, अभी श्री कृष्ण तो बाद में श्री कृष्ण का पार्ट ही नहीं रहेगा, उसको देख नहीं सकते।
यहाँ शिव बाबा का दर्शन कैसे होगा, ये तो समझने की बात है
तीसरे नेत्र से, बुद्धि के तीसरे।
नेत्र से। अब दुनिया को कैसे पता पड़े कि ये सबसे ऊंच तीर्थ है? देलवाड़ा जैसा मंदिर शायद आसपास और भी हो, वे भी जाकर देखना चाहिए कैसे बना हुआ है। उनको ज्ञान देने की भी दरकार नहीं, वे फिर तुमको ज्ञान देने लग जाएंगे। उनको ज्ञान मत सुनाना, क्योंकि वो तुम्हें ही सुनाने लग जाएंगे। राय देते हैं ना, ये करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये तो जानते नहीं कि इनको पढ़ाने वाला कौन है।
एक एक को समझाने में मेहनत लगती है। उन पर कहानियां भी हैं। कहते थे शेर आया शेर आया, तुम भी कहते हो मौत आया कि आया, तो ये विश्वास नहीं करते हैं। समझते हैं अभी तो 40,000 वर्ष पड़े हैं, मौत कहाँ से आएगा। परंतु मौत आना तो जरूर है। सबको ले जाएंगे, सबको ले जाएंगे। वहां कोई भी किचड़ा होता नहीं। यहाँ की गौ वहां की गौ में भी कितना फर्क है। श्री कृष्ण थोड़े ही गौएं चराता था, उन्हों के पास तो दूध हेलीकॉप्टर में आता होगा। ये कीचड़ पट्टी दूर रहती होगी, सामने घर में थोड़े ही किचड़ा रहेगा। वहां तो अपरम अपार सुख है, जिसके लिए पूरा पुरुषार्थ करना है। कितने अच्छे अच्छे बच्चे सेंटर से आते हैं, बाबा देखकर कितना खुश होते हैं। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार फूल निकलते हैं। फूल जो हैं वे अपने को भी फूल समझते, फूल जो हैं वो अपने को भी क्या समझते हैं? फूल समझते हैं। दिल्ली में भी बच्चे कितनी सर्विस करते हैं, रात दिन। ज्ञान भी कितना ऊंच है। आगे तो कुछ नहीं जानते थे, अब कितनी मेहनत करनी पड़ती है। बाबा के पास तो सब समाचार आते हैं, कोई का सुनाते हैं, कोई का नहीं सुनाते हैं, क्योंकि ट्रेटर भी बहुत होते हैं। बहुत फर्स्ट क्लास भी ट्रेटर्स बन पड़ते हैं, थर्ड क्लास भी ट्रेटर हैं। थोड़ा ज्ञान मिला तो समझते हैं हम शिव बाबा के भी बाबा बन गए। हम शिव बाबा के भी क्या बन गए? शिव बाबा क्या ज्ञान देगा, उसको ज्ञान देना ही नहीं आता। सारी खिचड़ी पका के बताता रहता है। ये नहीं कि पहली क्लास वालों के लिए अलग बताऊं, दूसरी क्लास वालों के लिए अलग बताऊं। वो बाबा शिव बाबा के भी बाबा बन के बैठ जाते हैं। उनको ये नहीं समझते कि शिव बाबा कितना मनोवैज्ञानिक तरीके से पढ़ाता है, वो उसके भी बाप बन के बैठ जाते हैं। पहचान तो है नहीं कि कौन नॉलेज देते हैं, पहचान हो कि भगवान आके पढ़ा रहा है, क्यों ऐसा पढ़ा रहा है, ये उसको समझ में आना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर 1, विश्व की बादशाही देने वाले बाप का बहुत रिगार्ड रखना है। बाप की सर्विस में अपनी जीवन सफल करनी है। पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना है। पढ़ाई पर क्या करना है? पूरा पूरा ध्यान देना है।
बाप से जो ज्ञान मिलता है उस पर विचार सागर मंथन करना है। कभी भी कभी भी विघ्न रूप नहीं बनना है, डिससर्विस नहीं करनी, डिससर्विस नहीं करनी है। अहंकार में नहीं आना है, अहंकार में नहीं आना है। वरदान, चारों ही सब्जेक्ट में बाप के दिल पसंद, बाप के दिल पसंद मार्क्स लेने वाले दिल तख्त नशीन भव। किसके दिल पसंद नंबर लेने हैं
के शिव बाबा के
बताओ? शिव बाबा कहेगा कितने नंबर लेके आओ, शिव बाबा कहेगा
तो अपना अपने आप नहीं
चारों सब्जेक्ट में 100 100,
हाँ जी,
चारों सब्जेक्ट में 100 100।
हाँ
हाँ, बाबा बाबा तो उसको कोई मतलब ही नहीं है, सारी आत्मा लगी है अपने अपने।
हाँ, बस
लाएगी वो अपने अनुसार।
तो मजे में बैठे हैं क्योंकि उनको पता है कि ड्रामा एक रेट है।
हर एक ने लेने अपने मतलब के हैं।
हाँ, ले नहीं सकती
परंतु बाबा कह रहे हैं चारों सब्जेक्ट में बाप के दिल पसंद मार्क्स लेने वाले दिल तख्त नशीन भव। ऐसे मेरे दिल तख्त पर बैठने वाले बच्चे बनो। जो बच्चे चारों ही सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स लेते हैं और आदि से अंत तक अच्छे नंबर से पास होते हैं, उन्हें ही पास विद ऑनर कहा जाता है। बीच बीच में मार्क्स कम हुई फिर मेकअप किया, ऐसे नहीं, लेकिन सभी सब्जेक्ट में बाप के दिल पसंद ही तख्त नशीन बनते हैं। साथ साथ ब्राह्मण संसार में सर्व के प्यारे, सर्व के सहयोगी, सर्व का सम्मान प्राप्त करने वाले दिल तख्त नशीन सो राज्य तख्त नशीन बनते हैं, सो राज्य तख्त नशीन बनते हैं। स्लोगन है, दिल रुबा वे है जिसके दिल में सदा यही अनहद गीत बजता रहे कि मैं बाबा की बाबा मेरा, मैं बाबा की बाबा मेरा।
बाबा मेरा, बाबा मेरा।
अच्छा, ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें। 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।